Hello everyone, welcome to the class. So this is your educator Deepika ma'am over here और मैं आपके सामने आज लेके आई हूँ एक शॉर्ट वीडियो जिसके अंदर हम Forms of Business chapter को स्टार्ट कर रहे हैं। ये Forms of Business चैप्टर आगे कैसे बढ़ने वाला है वो थोड़ा सा डिटेल में आपको दे देती हूँ। बेसिकली इस चैप्टर के अंदर ना हमको पांच सब हेडिंग्स पढ़नी होती है। कौन सी है वो पांच सब हेडिंग मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपको पढ़ना है Sole Proprietorship, राइट। उसके बाद आपको पढ़ना है पार्टनरशिप, फिर आपके पास है जॉइंट हिंदू फैमिली Business, फिर उसके बाद आता है आपके पास कोऑपरेटिव सोसाइटी और लास्ट है आपके पास कंपनी। तो हमको इस चैप्टर के अंदर ना ये फाइव Forms of Business पढ़ने हैं। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, आज वाले lecture के अंदर हम सिर्फ Sole Proprietorship को कवर करने वाले हैं और ऐसी पांच अलग-अलग वीडियोस मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ जिसके अंदर हम एक-एक Form of Business को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड और जल्दी से हम लोग क्या कंप्लीट कर लेते हैं, हमारा Sole Proprietorship Business। लेकिन उससे पहले थोड़ा इंट्रोडक्शन तो टीचर का बनता है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं अपना दे देती हूँ, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि Sole Proprietorship होता क्या है, Forms of Business आखिर है क्या, चैप्टर किससे रिलेटेड है। Okay,
So hello everyone, this is your educator Deepika Guwalani. I am your business studies and economics educator on this channel. I am a CS. I have also completed MBA, MCOM and MA in economics. I am a gold medalist in commerce stream. ये हमारा इकोनॉमिक्स ऑन योर टिप्स का टेलीग्राम चैनल है। टेलीग्राम चैनल क्यों ज़रूरी होता है? क्योंकि जितने भी क्लासेस के लिंक्स होते हैं वो सारे के सारे लिंक्स हम इन चैनल्स पे अपलोड करते हैं। So I would request all of you to join this Telegram channel, क्योंकि यहाँ पे ही सारे लिंक्स मिलेंगे आपको। जो भी पीडीएफ, जो भी अपडेट हमको देना होता है ना आप लोगों को, वो सारे पीडीएफ एंड अपडेट हम लोग इस चैनल के ऊपर ही डालते हैं। सेम चैनल हमारा Commerce 365 का भी है, जिसका लिंक आपको description बॉक्स में मिल जाएगा। तो प्लीज़ आप जाइए फटाफट से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको क्लासेस के अपडेट टाइम टू टाइम मिल सके। ओके, ये मेरा प्रोफाइल है Unacademy प्रोफाइल, इसका भी लिंक आपको description बॉक्स में मिल जाएगा। देखो बच्चे लोग, क्या होता है ना, अगर आप प्रोफाइल को फॉलो नहीं करोगे तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आएंगे। अगर आप इस प्रोफाइल को फॉलो करोगे ना तो आपको क्या मिल जाएगा पता है, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। क्लास के 15 मिनट पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि मैम लाइव आने वाली है या मैम की क्लास होने वाली है। तो प्लीज जाके आप फटाफट से इस प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए, इसका लिंक description बॉक्स में मिलेगा, ताकि हमारी जब भी स्पेशल या प्लस क्लासेस होंगी तो उन स्पेशल और प्लस क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिल जाएगा, आपके मैसेज बॉक्स में, ऐप से नोटिफिकेशन भी आ जाएगा आप लोगों के पास। और अब जो है बेटा पढ़ाई करने का तरीका बदल गया है। अब स्कूल के Exam बहुत इंपॉर्टेंट हो चुके हैं, तो स्कूल के Exam जब इंपॉर्टेंट हो चुके हैं तो पढ़ाई भी तो ज़रूरी है ना। तो Unacademy आपको हेल्प करता है अपने स्कूल के Exam में टॉप करने के लिए। और वो टॉप आप कैसे करोगे, DEEPI कोड लगा के प्लस Subscription लेके। अगर DEEPI कोड लगाओगे ना तो 10% ऑफ मिल जाएगा। और एक चीज़ मैं पहले ही बता दूं, ये कोड मेरा नहीं है।
ये कोड मेरा नहीं है, ये मेरे स्टूडेंट्स का कोड है, ठीक है, टीचर का कोड नहीं है, ये स्टूडेंट्स का कोड है। तो आप अपना कोड लगाओ DEEPI और जाके अपने Subscription पे 10% ऑफ ले आओ। Unacademy आपको दो तरह के Subscription देता है, एक देता है प्लस और दूसरा Subscription क्या होता है पता है? दूसरा Subscription होता है आइकॉनिक Subscription, ठीक है। डिफरेंस क्या है मैम, दोनों में क्या डिफरेंस है, कौन सा बेटर होता है? बेटा देखो, सब दोनों की अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है। अगर हम प्लस Subscription की बात करें तो यहाँ पे आपको घर बैठे लाइव क्लासेस अटेंड करने का मौका मिल रहा है, अनलिमिटेड एक्सेस मिल रहा है सारे कोर्सेज पे। एक बात बताओ, एक ऑफलाइन ट्यूटर के पास जाते हो दस बारह हजार पंद्रह हजार महीने के एक सब्जेक्ट के देके आते हो, यहाँ पे पंद्रह हजार का Subscription बारह महीने का है और एक नहीं सारे सब्जेक्ट्स उसी के अंदर अवेलेबल है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी एक फैसिलिटी मिल रही है कि आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल रहा है सारे कोर्सेज का। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स अलग अलग कोने में हैं, आप नहीं जा सकते सबके पास, लेकिन यहाँ पे आपको सारे एजुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे। Okay, regular doubt solving and answer writing sessions होते हैं, एग्जॉस्टिव कवरेज ऑफ सिलेबस होता है, पूरा कवरेज होता है, डाउट सॉल्विंग सेशंस भी होते हैं, मेंटोरशिप एंड गाइडेंस मिल जाएगी आपको एक्सपर्ट फैकल्टीज से, स्टडी मटेरियल तुरंत अवेलेबल करवाया जाएगा, आपको वेट भी नहीं करना पड़ेगा। प्रैक्टिस टेस्ट इतने होंगे ना कि टॉप ना करने वाला बच्चा भी टॉप करने लग जाएगा यहाँ पे, ठीक है। लाइव टेस्ट सीरीज आपको मिलेंगी जिसके अंदर आपको पता पड़ेगा कि आपकी रैंकिंग कहाँ है, आप कहाँ हो अभी, कहाँ इंडिया में इतने सारे बच्चे हैं, आप कहाँ हो। वो कंपटीशन की फीलिंग ना यहाँ से आती है, ठीक है। बैच कोर्सेज आपको मिल जाएंगे बहुत सारे एजुकेटर्स के, और प्राइस तो देखो यार इतना मिनिमम सा, देखो फिफ्टीन थाउजेंड हमारा ट्वेल्व मंथ का प्राइस है, इसमें अगर आप DEEPI कोड लगाओगे तो टेन परसेंट ऑफ, मतलब आपको थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में सारे सब्जेक्ट्स ट्वेल्व मंथ्स के लिए मिल रहे हैं। इतना तो हम एक ऑफलाइन ट्यूशन की फीस दे आते हैं। तो थोड़ा Commerce का दिमाग लगाओ, थोड़ा कॉस्ट सेविंग करो, कोरोना का टाइम है, ये वाला अमाउंट बेस्ट अमाउंट है बेटा, ठीक है। अपने पापा मम्मी का पैसा बचाओ और Unacademy Subscription ले लो फटाफट से। ओके, आइकॉनिक Subscription भाई भाई उस बच्चों के लिए, उन बच्चों के लिए है जो ग्रुप स्टडी नहीं करना चाहते। आपको लगता है यार मैम हमसे तो ग्रुप में पढ़ाई नहीं हो पाएगी, हमको तो इंडिविजुअल कोई हमारे ऊपर ध्यान देना वो चाहिए, तो उसके लिए आपको एक पर्सनल मेंटोर मिल जाता है आइकॉनिक Subscription में, जो सिर्फ और सिर्फ आप ही को पढ़ाएगा, आपके डाउट सॉल्व करवाएगा, आपकी वीकली रिपोर्ट कार्ड जनरेट करेगा कि आपने पूरे हफ्ते में कितनी पढ़ाई करी, कहाँ पहुंचे, कितना कोर्स हुआ, आपके पेरेंट के साथ भी कनेक्ट करेगा। स्टडी प्लानर होगा बेटा आपका, पूरा जीपीएस होगा कि कब क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, और सारे प्लस के बेनिफिट्स जो हैं वो आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे। तो आइकॉनिक वाला थोड़ा सा पर्सनल टच आपको दे देता है। इसका सिक्स मंथ का कॉस्ट है सेवनटीन थाउजेंड, ट्वेल्व मंथ का है twenty eight thousand. Better to go for twelve month, क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट पर मंथ कॉस्ट कम हो जाती है। आप पर डे कॉस्ट निकालोगे ना, hardly thirty to forty rupees per day. भाई इतना तो हम नॉर्मली खर्चा कर रहे हैं, तो यार यहाँ इन्वेस्ट करो ना उस, उस पैसे को, और तुम्हारा कोड तो है ही तुम्हारे साथ।
D double E P I code तो है ही तुम्हारा तुम्हारे साथ, जो तुमको क्या देने वाला है, 10% ऑफ देने वाला है। ओके, Unacademy इमर्ज आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑफर लेके आया कि अगर आप 12, 15, 18 महीने का Subscription लेते हैं तो आपको 2 महीने का क्रिएटिव कॉर्नर और 2 महीने का CBSE Subscription एकदम फ्री मिल जाएगा। और ये अगर मंथ बढ़ जाएंगे तो ये फ्री बेनिफिट भी आप लोगों के बढ़ जाएंगे और 10% ऑफ तो मिल ही रहा है भाई, ठीक है, 10% ऑफ तो मिल ही रहा है आप लोगों को। कॉम्बैट होने वाला है, अगर अभी तक कॉम्बैट में नहीं पार्टिसिपेट किए हो ना तो बहुत गलत काम किए हो। जल्दी से जल्दी Unacademy कॉम्बैट जो Unacademy ऐप पे आपको मिल जाएगा, वहां जाके पार्टिसिपेट कर लो। आपको स्कॉलरशिप मिलेगी वर्थ रुपीज 1 करोड़, वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएंगे टॉप एजुकेटर से, 30 क्वेश्चन 60 मिनट्स के अंदर करवाए जाएंगे। ये प्रैक्टिस बहुत जरूरी है क्योंकि CBSE भी अब इसी के ऊपर जा रहा है, CBSE भी इसी पैटर्न के ऊपर जा रहा है, तो ये प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। और फ्री लाइव टेस्ट होता है वो भी आपके एंड्रॉयड फ़ोन पे। भाई इतना अच्छा बेनिफिट, इतना अच्छा मौका हर जगह नहीं मिलता है। जल्दी से जल्दी एनरोल कर लो। नेक्स्ट संडे हमारा जो भी आ रहा है 1 PM पे होगा टेस्ट। DEEPI code जरूर लगाना एनरोल करते वक्त, बहुत बेनिफिट मिल जाएंगे। ओके, आस्क डाउट फीचर नहीं अगर अभी तक ट्राई किया ना, I should say जाओ और करके आओ, बहुत अच्छा फीचर है। फोटो अपलोड करोगे, वीडियो के फॉर्म में आंसर स्पेसिफिक क्वेश्चन का मिल जाएगा, ठीक है बच्चे लोग। और ये एक नया फीचर आया है बेटा, अगर आपको लगता है कि कोई भी वीडियो में कुछ इनअप्रोप्रिएट था तो आप उसको रिपोर्ट कर सकते हो, आपको एक लिंक दिया हुआ होगा, वहां जाके आप रिपोर्ट कर सकते हैं। Okay,
So let us begin with the chapter now. आज हमारा टारगेट क्या है कि हमको इस वीडियो के अंदर ये समझ आ जाना चाहिए कि Sole Proprietorship क्या होता है, Sole Proprietorship के अंदर Business कैसे किया जाता है, सोल प्रोप्राइटर के अंदर मेरिट्स एंड डीमेरिट्स क्या होते हैं, ये सारी चीजें हमको आज की इस वीडियो के अंदर कंप्लीट करनी है। So let us start with the class chapter number 2, जिसके अंदर हमको क्या-क्या देखना है, थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं। Forms of Business हमको यहाँ देखने हैं। बेटा देखो, एज अ इंडिविजुअल, ठीक है, एज अ प्राइवेट ओनर अगर मुझे Business स्टार्ट करना है तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मैं अकेली भी स्टार्ट कर सकती हूँ, मैं चाहे तो पार्टनरशिप में भी स्टार्ट कर सकती हूँ, मैं चाहे तो कंपनी भी फॉर्म कर सकती हूँ, कोऑपरेटिव सोसाइटी में एंटर कर सकती हूँ, या फिर अगर मेरा फैमिली Business है तो मैं उसको भी ज्वाइन कर सकती हूँ। तो प्राइवेट सेक्टर के पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, उसी तरह से पब्लिक सेक्टर के पास भी ऑप्शंस होते हैं, लेकिन वो आपको नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ने हैं। ये वाला चैप्टर डील करता है कि as a individual, as a individual of private sector आप कैसे अपना Business स्टार्ट कर सकते हो, कौन-कौन से तरीके हैं जिससे आप अपना Business स्टार्ट कर सकते हो। सो बेसिकली अ Business अंडरटेकिंग क्या होती है, is an organisation which is engaged in some Business और कमर्शियल एक्टिविटीज। इसी को हम लोग Business अंडरटेकिंग बोलते हैं। Business अंडरटेकिंग का क्लासिफिकेशन अगर मैं करना चाहूं तो क्लासिफिकेशन कैसे हो सकता है? सबसे पहला पॉइंट जो आएगा वो कौन सा आएगा, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, जो कि कौन ओन करता है, हमारी गवर्नमेंट।
ठीक है, किसकी होती है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस? हमारी गवर्नमेंट की होती है। अगर मैं सेकंड वाले की बात करूं, हमारा सेकंड पॉइंट क्या है? Private sector enterprises. Private sector enterprises कौन ओन करता है? इंडिविजुअल्स, जैसे हम जैसे लोग जो प्राइवेट इंडिविजुअल्स है, ठीक है, वो सारे लोग क्या करते हैं? प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेस को ओन करते हैं। और थर्ड एक कैटेगरी अभी रिसेंटली बहुत ज्यादा चलने लगी है जिसको बोला जाता है ज्वाइंट सेक्टर एंटरप्राइजेस। मतलब पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर आपस में पार्टनरशिप करके साथ में Business स्टार्ट करता है, तो उसको हम लोग कौन सी कैटेगरी में डालेंगे? ज्वाइंट सेक्टर एंटरप्राइज में डालेंगे। अगर मैं, जैसे मैंने आपको चैप्टर की स्टार्टिंग में अभी बताया था ना, इस चैप्टर में आपको प्राइवेट सेक्टर के बारे में पढ़ना है कि अगर हम प्राइवेट सेक्टर हैं तो हम कैसे कैसे Business स्टार्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट कैसे करती है वो आपको नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर थ्री के अंदर पढ़ना है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर Business कैसे स्टार्ट कर सकता है ये आपको कहाँ पढ़ना है? ये आपको पढ़ना है इस वाले चैप्टर के अंदर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि कितने types of forms of business enterprises हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर स्टार्ट कर सकता है। जैसे आप और मैं मिलके एक अगर Business स्टार्ट करना चाहते हैं या आप अकेले Business स्टार्ट करना चाहते हो, मैं अकेली Business स्टार्ट करना चाहती हूँ, तो मैं किसके ऊपर जाऊंगी? Sole Proprietorship के ऊपर, जिसमें एक इंडिविजुअल अपना Business अकेले स्टार्ट करता है, कोई साथ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ वो अकेला इंडिविजुअल सारा पैसा लगाएगा और अपना Business स्टार्ट करेगा। दूसरा हमारे पास आता है joint Hindu family business. Joint Hindu family business क्या होता है? ऐसा Business जिसके अंदर फैमिली मेंबर्स मिलके Business चला रहे हैं। एक जो फैमिली का हेड होगा वो Business का ओनर होगा, साथ में उसके अंदर करता, वो करता कहलाएगा, और साथ में उसके पास होंगे को पार्टनर्स, जो भी फैमिली मेंबर्स होंगे वो इस Business का हिस्सा बन सकते हैं। फिर next we have partnership. Partnership में एक नहीं, एक से ज्यादा लोग पार्टनरशिप में आके काम करते हैं, मतलब सब पैसा लगाएंगे, सब प्रॉफिट भी शेयर करेंगे, सब काम भी करेंगे, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पार्टनरशिप पढ़ते हैं, बोलते हैं। जो फोर्थ है हमारे पास वो है कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशंस। कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन जो मेंबर्स वॉलेंटरीली ज्वाइन करके बनाते हैं ताकि वो खुद ही का बेनिफिट कर सके। यहाँ पे जो प्रॉफिट होता है वो कुछ बेच के या कुछ ऐसे करके नहीं होता, यहाँ पे प्रॉफिट खुद को ही सर्विसेज और गुड्स प्रोवाइड करके होता है। हम आपस में मिलके वो काम करें ताकि हमको ही बेनिफिट हो सके। ओके, और लास्ट Forms of Business जो कि बहुत फेमस है, जो है कंपनी। कंपनी क्या है? जैसे रिलायंस है, जैसे टाटा है, जैसे बहुत सारी कंपनीज मार्केट में है, तो इनको हम लोग कंपनी Forms of Business बोलते हैं। क्या होता है कंपनी Forms of Business, वो भी हम लोगों को इस चैप्टर के अंदर आगे कंप्लीट करना है। तो आज का जो हमारा है ना वो क्या होने वाला है? Sole Proprietorship. भाई सोल का मतलब क्या होता है पता है? सोल का मतलब होता है ओनर, सिंगल, सॉरी सोल का मतलब क्या होता है? सिंगल।
<clears throat> और प्रोप्राइटर का मतलब क्या होता है पता है? प्रोप्राइटर का मतलब होता है ओनर। तो ऐसा Business जिसके अंदर अपुनिज भगवान है, ठीक है, ऐसा Business जिसके अंदर अपुनिज भगवान है, मतलब ऐसा Business जिसके अंदर अकेला Sole Proprietor ही सब काम करने वाला है, जिसमें वही एक इंडिविजुअल सारा Business करने वाला है, उसको हम लोग sole proprietorship form of business बोलते हैं। ठीक है, आपको और एग्जाम्पल्स के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं और थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं कि मीनिंग क्या होता है। The business which is owned, managed, controlled and financed by a single individual. ऐसा Business जो ओन भी एक अकेला इंडिविजुअल कर रहा है, जो मैनेज भी एक अकेला इंडिविजुअल कर रहा है, जो कंट्रोल भी एक अकेला इंडिविजुअल कर रहा है और जिसमें पैसा भी एक अकेला बंदा ही लगा रहा है, उसको हम लोग Sole Proprietorship बोलते हैं। ठीक है, एक बहुत ही फेमस हमारे टीवी चैनल पे एक आता है, ठीक है, उसका एक बहुत ही फेमस ये बंदा है, आपको नाम पता होगा, ठीक है, और अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इन भाई साहब की एक इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप है, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप में इन्वेस्टमेंट इन्होंने अकेले ने किया है, उसका सारा प्रॉफिट ये अकेले लेते हैं, उसमें जितनी भी रिस्क है वो अकेले बियर करते हैं, और भी जितनी भी चीजें हो रही है वो अकेले ही संभालता है बेचारा। तो ये कौन सा Forms of Business है? Sole Proprietorship. इस बंदे का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में बंदे का नाम आ जाना चाहिए, और इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप का नाम भी अगर आप बता सको तो फिर बहुत ही अच्छी बात है ना। तो Sole Proprietorship का ये बेस्ट एग्जाम्पल आपके सामने है, आपकी स्क्रीन पर है, और मुझे लगता है कि मैक्सिमम मतलब 90% बच्चों को इसका नेम भी पता होगा और 90% बच्चों ने ये इसको देखा भी होगा, मतलब टीवी पे ऐसे, ठीक है। तो this is the best example of sole proprietorship जो मैं यहाँ पे आपको दे सकती थी। ओके, अगर मैं आगे बढ़ूं और फीचर्स की बात करूं कि what are the features of sole proprietorship, एक Sole Proprietorship कैसे बनता है, क्या होता है उसके अंदर, किन चीजों से उसको कैरेक्टराइज किया जा सकता है। तो फीचर्स ऑफ Sole Proprietorship में आपके पास सबसे पहला फीचर जो है वो क्या है, देखो यहाँ पे थोड़ा डिटेल में देखते हैं हम लोग, बहुत सारे फीचर्स है, एक एक करके देखते हैं। <clears throat> सबसे पहला feature single ownership, individual risk bearing. भाई बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है, इसके अंदर क्या होगा, सिंगल ओनर होगा, देयर इज नो पार्टनरशिप, दो पर्सन नहीं होंगे, देयर इज नो कंपनी, ज्यादा होंगे ही नहीं। यहाँ पे Sole Proprietorship जैसे आपको नाम से ही पता पड़ रहा है, सिंगल ओनर इसको रन करेगा, रिस्क भी सिंगल ओनर ही इसके अंदर देखने वाला है, ठीक है। सेकंड हमारे पास है नो सेपरेट लीगल एंटिटी। यहाँ पे Business और बिजनेसमैन एक ही माने जाएँगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल रिलायंस है ना, तो रिलायंस से अगर आप पैसा मांगते हो तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम अंबानी जी के घर चले जाएँगे कि हम रिलायंस से पैसा मांगते हैं तो आप हमको पैसा दो, नहीं, वहाँ पे Reliance is different and Ambani ji is different, दोनों की सेपरेट लीगल एंटिटी है। लेकिन Sole Proprietorship कहीं रजिस्टर नहीं होता है, तो Sole Proprietorship की सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है। अगर आप उस Business से पैसा मांगते हो मतलब आप उसके ओनर से पैसा मांगते हो, ठीक है।
Sole Proprietorship में there is no separate separate legal entity, क्योंकि Sole Proprietorship Business कहीं पर भी रजिस्टर नहीं होता है। Next is freedom of operation. भाई अपुनिश भगवान है यहाँ पे, अपुनिश भगवान है भाई, जो मेरी मर्जी होगी मैं वैसा करूंगी, जैसे मुझे Business चलाना होगा मैं वैसे चलाऊंगी। There is freedom of operation, मैं जो मर्जी चाहे कर सकती हूँ, मुझे कोई रोकने वाला नहीं है। मैं जैसे चाहूँ वैसे Business कर सकती हूँ, मुझे कोई नहीं रोकेगा। So this is exactly what is freedom of operation means, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इज अनलिमिटेड लायबिलिटी। बेटा देखो, लायबिलिटी का मतलब होता है रीपेमेंट का बर्डन। अगर आपने कोई लोन लिया है, ठीक है, अगर आपने कोई लोन लिया है, इन that case उस लोन को रीपे करने के लिए आपको अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेचनी पड़ सकती है। That is exactly what is called unlimited liability. तो Sole Proprietorship के अंदर क्या होता है, लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड का मतलब समझ रहे हो, अनलिमिटेड का मतलब देयर इज नो लिमिट। आपको पर्सनल प्रॉपर्टी भी बेचनी पड़ सकती है अगर आपने कोई पैसा मार्केट से लिया और उसको रीपे करना चाहते हो तो। तो in sole proprietorship we have unlimited liability, मतलब बहुत ज्यादा लायबिलिटी हमारी होती है यहाँ पे। Okay, next what we have, features के अंदर और भी बहुत सारे पॉइंट्स आगे देखते हैं। लैक ऑफ Business कंटिन्यूटी, एक अकेला पर्सन चला रहा है ना, <clears throat> अकेला Business चला रहा है, अगर उस पर्सन को कुछ हो जाए, सपोज उसकी डेथ हो जाए, उसका कोई मेडिकल इश्यू हो जाए, वो इंसॉल्वेंट हो जाए या लुनेसी हो जाए, मतलब पागलपन, ऐसा कुछ हो जाता है इनके, तो Business तो बंद हो जाएगा। तो Sole Proprietorship में क्योंकि एक ही पर्सन Business रन कर रहा है तो Business कंटिन्यूटी इतनी ज्यादा नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है स्मॉल साइज। अब यार एक अकेला पर्सन पैसा लगा रहा है, एक अकेला पर्सन Business कर रहा है, तो कितना साइज वो संभाल सकेगा बताओ। As a individual we have certain limitations ना, ना हम इतना ज्यादा पैसा लगा सकते हैं और ना ही हमारे अंदर सारी मैनेजेरियल स्किल्स होगी कि मैं सारा Business आप अकेला हैंडल कर लूं। तो यहाँ पे जो Businesses का साइज होता है जनरली स्मॉल साइज होता है। जितने भी बड़े Business होते हैं वो या तो पार्टनरशिप होते हैं या फिर कंपनी फॉर्म ऑफ Business जाता है। Sole proprietorship generally small size के ही होते हैं क्योंकि एक अकेला इंडिविजुअल बड़ा Business अकेला मैनेज नहीं कर सकता। लास्ट हमारे पास है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें रजिस्ट्रेशन तो करवाना ही नहीं होता है, बस थोड़ी बहुत लीगल फॉर्मेलिटीज है, लाइसेंस वगैरह लेना ही नहीं है किसी किसी स्पेसिफिक केस के अलावा। तो यहाँ पे बनाना भी बहुत ईजी है, मतलब फॉर्मेशन भी बहुत ईजी है विदाउट एनी लीगल फॉर्मेलिटी, और क्लोजर बंद करना है बस बंद कर दो, सिंपल। यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको लीगली प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा सारा, नो। बनाना भी इजी है, बंद करना भी इजी है। Formation is also easy and closure is also easy, तो there is no as such restriction यहाँ पे ना, आया समझ में? तो ये सारे फीचर्स थे जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, ये सारे फीचर्स आप लोगों को यहाँ पे लर्न करने हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है मैम? नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Sole Proprietorship. भाई Sole Proprietorship के मेरिट्स क्या हैं? हमने फीचर्स देख लिए, हमने मीनिंग देख लिया, अब हमको मेरिट्स भी तो देखने हैं कि आखिर एक बंदा Sole Proprietorship बनाता क्यों है। जब इतने ही डीमेरिट्स हैं तो कोई और फॉर्म ऑफ Business बना लो यार। तो मेरिट्स क्या है, जरा मेरिट्स तो देख लें हम लोग कि इसके आखिर मेरिट्स हैं क्या। तो सबसे पहला मेरिट जो है यहाँ पे वो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, Easy to start and dissolve. सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट है Sole Proprietorship जितना इजी और कोई Business नहीं है। इसको बनाना भी बहुत इजी है और इसको डिसॉल्व करना भी बहुत इजी है। आपने बना लिया, कोई फॉर्मेलिटी नहीं, बंद करना है कोई फॉर्मेलिटी नहीं। पता है कंपनी बनाने के लिए मान के चलो छह महीने से लेके आठ छह महीने से लेके एक साल तक का टाइम लगता है। अगर आपको कंपनी बनानी है ना, इतनी सारी लीगल फॉर्मेलिटीज है कि at least it will take six months to one year. लेकिन Sole Proprietorship Business बनाने में क्या है, एक शॉप ले लो या एक मतलब एक बिल्डिंग ले लो और अपना आइडिया जो भी है उसको रियलिटी में कन्वर्ट कर लो, पैसा लगाओ बस। तो बहुत इजीली बन जाता है ये। और इसको जो अगर बंद करना है तब भी बहुत इजीली बंद हो जाता है, there is no restriction. Okay, अगर हम बात करें सेकंड पॉइंट की, what is second point? Motivation. भाई इसके अंदर अकेले हम Business कर रहे हैं, मैं अकेली Business कर रही हूँ, इसमें जितना भी प्रॉफिट होगा तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। अगर मेरा Business अच्छा चल रहा है इसका मतलब मुझे डायरेक्ट मोटिवेशन मिलेगा कि ये मेरी मेहनत है, ठीक है। अगर आपका Business बहुत अच्छा चल रहा है ना तो आपको कितना मोटिवेशन होगा कि मैं अकेला इसका ओनर हूँ, ये मेरा Business है, मेरी वजह से ही Business आगे बढ़ रहा है। So this is exactly what motivation stand for in the merits of sole proprietorship. अगर थर्ड की बात करें तो फ्लेक्सिबिलिटी। भाई इस इस वाले Business के अंदर जितनी फ्लेक्सिबिलिटी ना वो और किसी Business में नहीं है। जब चाहे जब बंद कर दो, आज इच्छा नहीं है छुट्टी ले लो, ठीक है, कोई डिसीजन लेना है किसी से बिना पूछे ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी, अगर मुझे एक्सपांड भी करना है, अभी मैं एक प्रोडक्ट रख के बैठी थी, कल मुझे चार और रखने, रख लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वाला जो Business होता है ना ये बहुत ज्यादा ही फ्लेक्सिबल होता है बाकी Business के कंपैरिजन में, जिसमें एक दूसरे से पूछना पड़ता है ना। यहाँ पे अकेले राजा हो आप, किसी से नहीं पूछना, अनलिमिटेड फ्लेक्सिबिलिटी भाई, जि, जितने चेंजेस करने कर लो, किसी से परमिशन तो लेनी ही नहीं है ना। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, sole beneficiary of the profit. जितना भी प्रॉफिट होगा अकेले मेरा होगा, मुझे किसी से शेयर नहीं करना, मुझे किसी से शेयर नहीं करना। जितना भी प्रॉफिट होगा वो सारा का सारा प्रॉफिट मेरा है, मुझे किसी से भी शेयर नहीं करना है, ठीक है। और भी पॉइंट है पर्सनल टच। इसमें आप अपने कस्टमर के साथ पर्सनल रिलेशन मेंटेन कर सकते हैं, इसमें आप अपने डीलर्स के साथ पर्सनल रिलेशन मेंटेन कर सकते हैं। Sole Proprietorship में पर्सनल टच वाली फीलिंग आती है, लेकिन जो कि अदर फॉर्म ऑफ Business में नहीं पॉसिबल है। यहाँ पे सीक्रेसी आप मेंटेन कर सकते हो। पता है आपको Sole Proprietorship के अकाउंट्स वगैरह जो होते हैं, जो डिटेल्स होती है, प्रॉफिट एंड लॉस होता है, उसको किसी को नहीं बताना, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। तो sole proprietorship form of business के अंदर सीक्रेसी बहुत ज्यादा रहती है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है वो क्या है, थर्ड पॉइंट जो है दैट इज इंडिपेंडेंट कंट्रोल. भाई अकेले का कंट्रोल है, ठीक है। इंडिपेंडेंट मतलब सारी कंट्रोलिंग मेरे हाथ में है, मैं किसी पे डिपेंडेंट नहीं हूं, मुझे किसी से नहीं पूछना, कोई डिसीजन लेना है मैं खुद अकेली ले सकती हूँ, मुझे किसी की परमिशन या किसी की सजेशन को मानने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है।
लास्ट पॉइंट है best form for small scale operation. अगर आप कुछ छोटा मोटा Business करना चाहते हो तो this is the best form of business. छोटे मोटे Business के अंदर कंपनी कहाँ खोलने जाओगे या दूसरा कोई Business कहाँ इतना इतना ज्यादा परफेक्ट रहेगा। अगर आप छोटा सा ही Business खोलना चाहते हो, जनरली स्टार्टअप जो होते हैं वो स्टार्टअप Sole Proprietorship से ही होता है। क्यों? क्योंकि स्मॉल बिजनेसेस के लिए ये वाला Forms of Business बेस्ट माना जाता है। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि भाई अगर छोटा Business है तो sole proprietorship is the best. अब मेरिट्स देख लिए, फीचर्स देख लिया, मीनिंग देख लिया। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? डीमेरिट्स। भाई हर चीज के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। हमने यहाँ पे मेरिट्स देखे तो डीमेरिट्स भी हमको देखने ही है ना। तो यहाँ पे हम लोग अब देख लेते हैं कि what are the demerits of sole proprietorship. तो डीमेरिट्स के अंदर अगर हम बात करें तो फर्स्ट पॉइंट आपके सामने आ रहा है लिमिटेड फाइनेंस। एक अकेला बंदा कितना पैसा लगा लेगा यार, सेविंग कर भी ली होगी तो कितनी सेविंग कर ली होगी, करोड़ों की तो कर ली, चलो इससे क्या सौ दो सौ करोड़ अकेले ने इकट्ठे कर लिए होंगे क्या? नहीं, नॉट पॉसिबल ना। तो यहाँ पे जो फाइनेंस होता है ना वो थोड़ा सा लिमिटेड हो जाता है। अगर चार लोग पैसे लगाएंगे तो चार मतलब फोर टाइम्स पैसा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे इंडिविजुअल पर्सन पैसा लगा रहा है तो यहाँ पे फाइनेंस थोड़ा सा क्या होता है, लिमिटेड होता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट आ रहा है आपकी स्क्रीन पे। What is second point? Unlimited, हाँ, अनलिमिटेड लायबिलिटी। ठीक है, unlimited liability, I am sorry यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया। अनलिमिटेड लायबिलिटी, भाई देखो अगर कोई लोन वगैरह मार्केट से लिया है तो इन that case हम लोगों को क्या करना पड़ता है, उस लोन का रीपेमेंट करने के लिए पर्सनल प्रॉपर्टी भी सेल करनी पड़ सकती है। तो ये तो गलत है ना, ये सबसे बड़ा डीमेरिट है कि मेरे Business की वजह से हो सकता है कि मेरा घर जो मेरी फैमिली है वो भी इम्पैक्ट हो जाए। तो यहाँ पे लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है ना, इस वजह से Business थोड़ा सा लोग कम प्रेफर करते हैं कि अगर Business में लॉस हो गया तो पूरे के पूरे, तुमने मूवीज वगैरह में खूब देखा होगा कि Business में लॉस हो गया तो पूरी की पूरी प्रॉपर्टी घर वालों की भी, मतलब घर की प्रॉपर्टी भी बेच दी गई। तो ये सबसे बड़ा डीमेरिट यहाँ पे हो जाता है कि Business अलग नहीं है, Business अगर कोई लॉस में जा रहा है तो आपकी फैमिली पे इम्पैक्ट आएगा, आपकी पर्सनल एसेट्स को भी बेचना पड़ सकता है आपको। Limited managerial skills third point है। What is this point means? देखो मैनेजेरियल स्किल्स का मतलब क्या होता है, मैनेज करने का तरीका, है ना। अगर मैं एक इंडिविजुअल हूँ तो जरूरी थोड़ी है कि मैं हर चीज में एक्सपर्ट हूँ। मैं सेल्स में भी एक्सपर्ट हूँ, मैं फाइनेंस में भी एक्सपर्ट हूँ, मैं मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट हूँ, प्रोडक्शन भी मैं ही कर लूंगी, इट इज नॉट पॉसिबल। तो यहाँ पे Sole Proprietorship के पास इतनी ज्यादा मैनेजेरियल स्किल्स नहीं होती है। इसी रीजन की वजह से ये Business बड़ी स्केल पे जा ही नहीं पाता कभी भी, क्योंकि मैनेजेरियल स्किल्स एक बंदे के पास लिमिटेड है। एक बंदा सारा नॉलेज, सारा स्पेशलाइजेशन नहीं रख सकता। एक फील्ड में स्पेशलाइजेशन समझ आता है, हर जगह मैनेज चीजें नहीं हो पाती एक अकेले पर्सन से। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया कि लिमिटेड मैनेजेरियल स्किल, एक पर्सन के पास इतना मैनेजेरियल स्किल नहीं होता है इंडिविजुअल के पास। Fourth point, limited scope of expansion. अब मैं Business एक्सपैंड करना भी चाहूं, पैसा चाहिए, ठीक है, नॉलेज चाहिए, कहाँ से आएगा? एक अकेले में इतना पैसा, इतना नॉलेज कैसे आएगा? पॉसिबल नहीं है ना। तो यहाँ पे एक्सपेंशन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि मैं अकेली कहाँ कहाँ हैंडल करूंगी, ठीक है।
अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं एक Business हैंडल कर सकती हूँ, लेकिन अगर बहुत बड़ा Business है तो मैं अकेली मैनेज नहीं कर सकती, उस केस में मुझे साथ में कोई ना कोई जरूर चाहिए होगा। तो ये भी एक डीमेरिट है कि भाई यहाँ पे एक्सपेंशन इतना ज्यादा नहीं हो पाता। लैक ऑफ कंटिन्यूटी, बिजनेसमैन को कुछ भी हो गया, कुछ भी अगर बिजनेसमैन को हो गया तो Business की कंटिन्यूटी पे बहुत इंपैक्ट आता है। जब एक अकेला पर्सन हैंडल करने वाला है, उस पर्सन को कुछ हो गया तो Business तो बंद ही हो जाएगा। तो these are the demerits of what, these are the demerits of sole proprietorship form of business. आपका जो नेक्स्ट Forms of Business है वो क्या है, पार्टनरशिप, जो कि हम नेक्स्ट वाली वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, ये वाला जो Forms of Business है ये हम नेक्स्ट वाली वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, तो आप लोगों को जितना भी समझ आया इस वाले, इस वाले जो वीडियो था ना, इस वाले वीडियो में एक क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे दे देती हूँ, उस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दोगे। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं एक क्वेश्चन पूछूं, comment on the liability of the sole proprietor, ठीक है, लायबिलिटी किस तरह की होती है, comment on the liability of sole proprietor, ठीक है, ये मेरा क्वेश्चन है, राइट। और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, लाइव चैट में नहीं देना है, कमेंट बॉक्स में देना है कि इस Sole Proprietorship की लायबिलिटी कैसी होती है। देखते हैं कितने लोगों को समझ आया है और कितने लोगों ने वीडियो को ध्यान से देखा है। ओके।
अगर आपको कोई भी Unacademy क्विज ज्वाइन करना है तो प्लीज़ Unacademy लर्निंग ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। लॉगिन करके गोल सेलेक्ट कर लेना, मेन्यू पे जाके आपको प्लस पे जाना है, टेस्ट मिलेगा आपको वहाँ पे, वहाँ ज्वाइन क्विज पे जाना, आपसे इनवाइट कोड पूछा जाएगा अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर है तो इनवाइट कोड DEEPI, और हर क्विज का एक आईडी होता है 6 डिजिट नंबर, वो आपको एजुकेटर देगा, आपको वो आईडी वहाँ पे डाल देनी है। आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस क्विज को ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy पे बहुत सारी स्पेशल क्लासेस होती है, आप वो सारी स्पेशल क्लासेस का फायदा उठा सकते हैं, बिल्कुल उठा सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी जाके फटाफट से DEEPI कोड यूज करो और Unacademy के फ्री फीचर्स जरूर ट्राई कर लेना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please go and hit the subscribe button, ठीक है। प्लीज बेल आइकन भी हिट कर देना क्योंकि जब भी क्लासेस होगी नोटिफिकेशन आ जाएगा, और लाइक एंड शेयर तो आपको करना ही है, ठीक है। So this is your educator signing off from here. Bye bye everyone, take care, have a nice day and let's crack it.